नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra 1996 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत, Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख 4 अक्टूबर 1996। कार्यकारी समय 144 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता-पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा।
भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उससे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदिश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदिश श्रीवास्तव ने दिया था और गीत शामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं।
गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra 1996 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है।
और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में, गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत Shastra द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदेश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि।
भाषा Hindi. Label big B music. निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। भूखंड बेजा खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के।
जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में।
प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड, कॉलेज पंक के रूप में विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदेश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और Sunny super sound. शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदेश श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी नदीम ईरानी, अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है।
लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में, गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदेश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra 1996 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख 4 अक्टूबर 1996। कार्यकारी समय 144 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता-पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा।
भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उससे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता-पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदि श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत शामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं।
गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra 1996 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है।
और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उससे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में, गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदेश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और Sunny super sound. शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि।
भाषा Hindi. Label Big B music. निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज़ के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। भेजा खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के।
जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में।
प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड, कॉलेज पंक के रूप में विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदि श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी नदीम ईरानी, अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है।
लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदेश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत शामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra 1996 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख 4 अक्टूबर 1996। कार्यकारी समय 144 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता-पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा।
भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उससे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदिश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदिश श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं।
गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra 1996 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है।
और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में, गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत Shastra द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदि श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि।
भाषा Hindi. Label big B music. निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। बेजा खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के।
जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में।
प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड, कॉलेज पंक के रूप में विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदिश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदिश श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज़ के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी नदीम ईरानी, अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता-पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है।
लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदेश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra 1996 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख 4 अक्टूबर 1996। कार्यकारी समय 144 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता-पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा।
भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उससे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदि श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत शामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं।
गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra 1996 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है।
और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में, गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदेश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि।
भाषा Hindi. Label big B music. निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज़ के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। भेजा खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के।
जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में।
प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड, कॉलेज पंक के रूप में विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदि श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज़ के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra उन्नीस सौ छियानवे की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी नदीम ईरानी, अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी। भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है।
लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदेश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra 1996 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित, नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख 4 अक्टूबर 1996। कार्यकारी समय 144 मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता-पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा।
भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उससे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राना उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदिश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि। भाषा हिंदी। लेबल बिग बी म्यूजिक, निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदिश श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं।
गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम आपको Shastra मूवी के बारे में बताएंगे। इसमें हम मूवी के संबंध में कहानी और चरित्र से जुड़े तथ्यों के बारे में बताएंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो दोस्तों कर लीजिए, जिससे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके और आप सब दोस्त हमारे वीडियो को आसानी से देख सकें। उम्मीद करती हूँ आप सब दोस्तों को पसंद आएगा। धन्यवाद। Shastra फिल्म Shastra 1996 की भारतीय हिंदी भाषा की एक्शन फिल्म है, जिसका निर्देशन संजय खन्ना ने किया है। फिल्म में Suniel Shetty और Anjali Jathar है। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट रही। निर्देशक संजय खन्ना द्वारा लिखित, रूमी जाफरी द्वारा निर्मित नादिर ईरानी, नदीम ईरानी अभिनीत Suniel Shetty, Anjali Jathar, Denny Denzongpa, Anupam Kher, छायांकन नजीब खान, तेजा द्वारा संपादित यूसुफ खान, संगीत दिया है आदेश श्रीवास्तव। रिलीज की तारीख चार अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे। कार्यकारी समय एक सौ चवालीस मिनट। देश भारत, भाषा हिंदी, भूखंड। विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के, जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता-पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, न कि एक दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू उसे बताता है कि उसे केवल अपने माता-पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मुहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है।
और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। भूखंड विजय खन्ना की एकमात्र महत्वाकांक्षा अपने पिता की तरह कलेक्टर बनना है। वह पूरी तरह से अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित कर रहा है, सिवाय पूजा की कुछ गड़बड़ियों के जो उससे प्यार करती है और उसे शादी करना चाहती है। विजय हमेशा यह मानता था कि उसके माता पिता की हत्या वास्तव में उनके पुराने वफादार सुरक्षा अधिकारी बाबू ने की थी, ना कि दुर्घटना में। विजय बाबू की खोज शुरू करता है और अंत में जब वह उसे पाता है तो बाबू से बताता है कि उसे केवल अपने माता पिता की हत्या को कवर करने के लिए एक मोहरे के रूप में इस्तेमाल किया गया था और वास्तविक हत्यारा स्वतंत्र रूप से घूम रहा है और केवल एक आदमी विजय को हत्यारे तक ले जा सकता है। और यानी खंडाला में गिरधारी। लेकिन इससे पहले कि विजय सच्चाई का पता लगा पाता, गिरधारी मारा जाता है। विजय और बाबू शांति प्रसाद के कैसीनो में काम करना शुरू करते हैं। वहाँ स्थानीय डॉन राणा उनका दुश्मन बन जाता है, जो शांति प्रसाद के कैसीनो और विजय के जीवन के बाद है। अंत में जब विजय खंडाला छोड़ने का फैसला करता है तो उसे वास्तविक हत्यारों के बारे में पता चलता है। लड़ाई में विजय बाबू को खो देता है। अब विजय अपने दुश्मनों से लड़ने के लिए अकेला है। आखिरकार वह अपने माता पिता के हत्यारे को ट्रैक करने में कामयाब रहा। फेंकना Suniel Shetty विजय खन्ना के रूप में, Anjali Jathar पूजा प्रसाद के रूप में, Denny Denzongpa बाबू के रूप में, Farida Jalal आंटी के रूप में, Anupam Kher शांति प्रसाद के रूप में, राणा के रूप में Mohan Joshi, बादशाह खान खान के रूप में Mukesh Rishi oblique cameo, police commissioner के रूप में अवतार गिल, मुश्ताक खान प्रेम के रूप में, प्रिंसिपल बद्र के रूप में Dinesh Hingoo, कुनिका सोनिया के रूप में, गेविन पैकार्ड कॉलेज पंक के रूप में, विजय के अभिभावक के रूप में अच्युत पोद्दार, सोनिया के भाई के रूप में जैक गॉड, विजय के दोस्त के रूप में Ali Asgar, गिरधारी के रूप में Lalit Tiwari. गीत संगीत शास्त्र द्वारा साउंड ट्रैक एल्बम आदेश श्रीवास्तव मुक्त उन्नीस सौ छियानवे, स्थान पश्चिम Mumbai Maharashtra. Studio Anand recording studio, Mehboob studio और सनी सुपर साउंड। शैली फीचर फिल्म साउंड ट्रैक, लंबाई सैंतीस मिनट तेरह सेकंड की अवधि।
भाषा Hindi. Label big B music. निर्माता नदीम ईरानी और नादिर ईरानी। फिल्म का संगीत आदित्य श्रीवास्तव ने दिया था और गीत श्यामराज ने लिखे थे। साउंड ट्रैक उन्नीस सौ छियानवे में त्रिमूर्ति साउंड्स और बिग बी म्यूजिक में ऑडियो कैसेट पर जारी किया गया था, जिसमें छह गाने शामिल हैं, जबकि वर्तमान में इसका कॉपीराइट टी सीरीज़ के पास है। ऑनलाइन स्ट्रीमिंग ऑडियो गानों का लिंक। पूरा एल्बम कुमार सानू, उदित नारायण, अभिजीत भट्टाचार्य, बाबुल सुप्रियो, विजेता पंडित, पूर्णिमा, हेमा सरदेसाई, सुनिधि चौहान द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जिसमें वह पार्श्व गायक और आदित्य नारायण के रूप में शुरुआत कर रही हैं। गाना नंबर एक, कुछ हुआ रे हुआ रे, इस गाने को बाबुल सुप्रियो और पूर्णिमा ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर दो, क्या अदा क्या जलवे, इस गाने को उदित नारायण ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर तीन, लड़की दीवानी लड़का दीवाना, इस गाने को उदित नारायण, आदित्य नारायण और सुनिधि चौहान ने अपनी आवाज़ में गाया है। गाना नंबर चार, मोर सैया, इस गाने के गायकार हेमा सरदेसाई हैं। गाना नंबर पाँच, शास्त्र शास्त्र, इस गाने के गायकार अभिजीत हैं। गाना नंबर छः, बेड़ ना हो कसम ना हो, इस गाने को कुमार सानू और विजेता पंडित ने अपनी आवाज़ में गाया है। दोस्तों, हम बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।